Hallelujah, praise the Lord. प्रभु यीशु मसीह में मेरे सब बहन भाइयों को जय मसीह की। आप सबका स्वागत है जीवित परमेश्वर के जीवित हजूरी में। आज की हमारी इस वीडियो में हम परमेश्वर के पवित्र वचनों को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। ये पवित्र वचन परमेश्वर के दास प्रेरित डॉक्टर ankur narula जी के द्वारा लिखे गए हैं। इन वचनों में पवित्र बाइबल के गहरे भेदों को बताया गया है और हमें ये समझाया गया है कि हमें कैसे मसीह जीवन में आगे बढ़ना है, कैसे अपनी समस्याओं से छुटकारा पाना है और कैसे अपनी गवाही को लेना है। तो पूरे विश्वास के साथ इन पवित्र वचनों को पूरा सुने ताकि आप अपनी आशीष की ओर बढ़े। Aaj ka Vachan, बीज बोना गरीबी से बाहर निकालता है। जैसा कि हम परमेश्वर के पवित्र वचन सभोपदेशक 11 अध्याय उसके 6 वचन को पढ़ते हैं तो लिखा है, भोर को अपना बीज बो और सांझ को भी अपना हाथ ना रोक, क्योंकि तू नहीं जानता कि कौन सफल होगा, ये या वह या दोनों के दोनों अच्छे निकलेंगे। मेरे प्रियो, पवित्र बाइबल बताती है कि भोर को अपना बीज बो और सांझ को भी अपना हाथ ना रोक, क्योंकि कई लोग सिर्फ प्रार्थना ही करते हैं, अपने बीजों को नहीं बोते। उनका प्रार्थना करना गलत नहीं, पर अगर वह अपने बीजों को नहीं बोते तो वह अपने जीवन में कभी भी आशीष को नहीं देख पाते। अगर आपने अपने जीवन में बहुत सी कमेटियां उठाई हैं और फिर भी आप अभी तक गरीबी में हैं, क्योंकि आप उन कमेटियों को हमेशा अपने कामों में लगाते हैं। क्या आपने कभी परमेश्वर को ये कहा है कि ये वाली कमेटी मैं तुझे समर्पित करता हूँ या करती हूँ? नहीं। यही कारण है आप गरीबी से बाहर नहीं निकल पा रहे। पवित्र बाइबल में जब हम प्रेरित पौलुस के बारे में पढ़ते हैं तो लिखा है कि प्रेरित पौलुस कलीसिया से कहता है, तुम्हारा पैसा यरूशलेम परमेश्वर के भवन में जाता है, मेरे पास नहीं, क्योंकि लोग ये ना बोल सके कि सेवकों को पैसा चाहिए। इसलिए जो लोग अपने बीजों को परमेश्वर के भवन में उसके कामों के लिए बोते हैं, वह लोग अपनी गरीबी से बाहर निकलते और आशीषित होते हैं। क्योंकि जब तक आप बल नहीं लगाएंगे तब तक आप गरीबी से बाहर नहीं आ सकते।
जिस तरह आपको चंगाई के लिए बल लगाना पड़ता है और कई बार विश्वास में अड़े और खड़े रहना पड़ता है, तब फिर आपको चंगाई मिलती है। उसी तरह गरीबी से बाहर निकलने के लिए बल लगाना पड़ता है। मेरे प्रियो, आप अपने जीवन में कोई ऐसा फैसला लें कि मैं अब परमेश्वर के राज्य में बोऊंगी, जिसको देखकर परमेश्वर आपको बोले कि अब इसका समय है ऊंचा होने का, बढ़ने का, गरीबी से छूटने का है। क्योंकि परमेश्वर के कार्यों के लिए कंजूस व्यक्ति अपने जीवन में कभी भी बीजों को नहीं बोते हैं। लेकिन जब एक व्यक्ति ये समझ जाता है कि मैं एक विश्वासी हूँ और जिस चर्च में जाता हूँ वहां भवन नहीं बना है, या उस चर्च को दर्शन को पूरा करने के लिए क्या करना है, और फिर वह व्यक्ति अपने बीज को बोता है, तो वह गरीबी से बाहर निकलता है और आशीषित होता है। जब हम पवित्र बाइबल में इजरायलियों के बारे में पढ़ते हैं तो लिखा है कि जब उनके पास बीज नहीं था तो उनके पास उतना ही आता था जितना उनको चाहिए था, क्योंकि आसमान से मन्ना बरसता था और मन्ने के लिए बीज नहीं चाहिए था, और वह मन्ने को अगले दिन के लिए रखते थे तो वह मन्ना सड़ जाता था। फिर जब एक समय आया तब मन्ना बरसना बंद हो गया और फसल का समय आया, तब फसल के लिए बीज बोना जरूरी था, और तब कितनी फसल चाहिए ये आसमान पर निर्भर नहीं था, बल्कि इजरायलियों के बीज पर निर्भर था। इसलिए अगर आज आप परमेश्वर के राज्य के लिए, उनके कामों के लिए बोएंगे नहीं तो काटेंगे नहीं। इसलिए आप अपने बीजों को परमेश्वर के कामों के लिए बोएं, तब परमेश्वर आपको आशीषित करेगा। आमीन। पवित्र वचनों के अनुसार अंगीकार। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। परमेश्वर, आज मैं ये अंगीकार करती हूँ कि मैं आपके भवन की और राज्य के विस्तार के कामों की जरूरतों के लिए बड़े बीज को बोऊंगी, ताकि आपके भवन में आपकी महिमा हो सके और आपका राज्य बढ़ता जाए। प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थ्य नाम में हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन। आज के इन पवित्र वचनों के पढ़े और सुने जाने के द्वारा और इन पर मनन करने के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुतायत से आशीषित करे। सबको जय मसीह की। God bless you all.